ओके, तो आज रात 12 बजे से जियो और एयरटेल दोनों के ही प्लान चेंज हो जाएँगे। सही है, आप सब इससे वाकिफ़ हो और सबने अपने अपने हिसाब से स्टेप्स लिए होंगे। कुछ अगर अनडिसाइडेड हैं किन्हीं बातों को लेके, होपफुली इस वीडियो में आपको उसके जवाब मिलेंगे और आप आगे भी उसको सही कर पाओगे डिसीजन। सबसे पहली बात, जियो पहले से ही बहुत क्लियर रहता है और उसके आप कस्टमर केयर से बात करो या उसके जियो केयर जो उनका ट्विटर पे हैंडल है जिसका नाम एक्स हो गया है, तो आपको बहुत ही कंसिस्टेंट आंसर्स मिलेंगे। मैंने कल की वीडियो में भी आपको बताया था जब प्लान कंपैरिजन की वीडियो में वो जियो के स्क्रीनशॉट्स मैंने शेयर किए थे। लेकिन एयरटेल में थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, तो मैंने पर्सनली फेस किया हुआ है क्योंकि मैं एयरटेल सब्सक्राइबर हूँ। तो आज बात करेंगे एयरटेल के ऑफिशियल इस पे दिया हुआ है बहुत सारे प्रीपेड प्लान्स के बारे में टर्म्स एंड कंडीशंस सारे पढ़ेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट तीन कंडीशंस हैं उसको भी देखेंगे, ठीक है। ये आपको बहुत ही आराम से मिल जाएगा। आप गूगल पे भी एक सर्च डालोगे कि भाई एयरटेल के प्रीपेड पैक्स के टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं, तो आपको एयरटेल वाली लिंक ढूंढनी है। एयरटेल के वेबसाइट से जो आपको लिंक वहाँ पे दिखेगी, क्योंकि वो छोटे में लिंक भी लिखते हैं ना W W dot Airtel dot in slash करके ऐसा, तो उसमें आपको ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं प्लान्स के नाम भी यहाँ दिए हुए हैं। ये सब याद रखना, ये थर्ड जुलाई तक के लिए ही है क्योंकि ये पुराने प्लान्स के हिसाब से ही सारे डिटेल्स हैं। थर्ड जुलाई के बाद क्या चेंज होगा क्या नहीं वो तो देखने पे पता चलेगा। सबसे पहले अनलिमिटेड कॉलिंग के बारे में बात की गई है कि अनलिमिटेड कॉलिंग क्या है। इसको शॉर्ट में समझेंगे कि ये सारे जो प्लान्स हैं, यहाँ पे जितने भी प्लान आपको मेंशन दिख रहे हैं, उसमें 100 परसेंट वेवर ऑफ चार्जेस, यानी आपको किसी भी तरह के डोमेस्टिक कॉल करने पे कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। यहाँ पे एक ही कंडीशन है कि शॉर्ट कोड्स और स्पेशल नंबर जो 1860 से शुरू होंगे या 5 से शुरू होंगे और उसके बाद एक्स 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 करके लिखा हुआ है, वो सब पे आपको एप्लीकेबल टैरिफ के हिसाब से पैसे देने होंगे जो आपके मेन बैलेंस में से कटेंगे, लोकल और नेशनल के अलग अलग, ठीक है। रोमिंग भी अगर होगा तो रोमिंग के भी पैसे कटेंगे। इस बहुत ही अजीब सा पॉइंट है, मतलब आपके समझने के लिए बस। तो आते हैं सेकंड पॉइंट पे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान से सुनना। आप अगर कोई भी अनलिमिटेड कॉलिंग प्लान ऑप्ट कर रहे हो, ठीक है, और आप करंट रिचार्ज के एक्सपायरी से पहले क्यों करना चाहते हो रिचार्जेस, मतलब एक के बाद एक सेट करना चाहते हो ताकि वो अपने आप यूज होता रहे, जो कि टैरिफ इंक्रीज के केस में एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म एंड कंडीशन बन जाता है, तो ये आप मैक्सिमम कितने दिन तक वैलिडिटी बढ़ा सकते हो, यहाँ पे साफ लिखा हुआ है 730 डेज। 730 डेज को अगर आप 2 से डिवाइड करो तो वो 365 आते हैं, ठीक है। तो बेसिकली दो साल आप इसको क्यू कर सकते हो प्लान को। तो यहाँ पे आपको बहुत इंपॉर्टेंट जवाब मिल गया।
कि कब तक क्यू हो सकता है तो दो साल तक के आप प्लान क्यू कर सकते हो। Post which all subsequent accretive recharges will fail. मतलब इसका सिंपल हिंदी में मतलब है कि इसके बाद अगर आप और बढ़ाना चाहते हो तो आपका सारा रिचार्ज फेल हो जाएगा, ठीक है, आपके पैसे बर्बाद हो जाएंगे। इसमें एक सब पॉइंट है दो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, MRP 155, 179, 199, 289, 296, 455, 489, 509 और 1799, ये सारे जो प्लान्स हैं जो अनलिमिटेड वॉइस देते हैं लेकिन डेटा फिक्स्ड देते हैं, ये सिर्फ सेम प्राइस पॉइंट के रिचार्ज को ही क्यू कर सकते हो, ठीक है। मतलब अगर आपके पास 155 है तो आप 155, 155 करके ही क्यू कर सकते हो, 179 है तो 179 ही, समझ गए ना? ऐसा नहीं कि कोई भी क्यू हो जाएगा। क्लियर हो गई ये पॉइंट इंपॉर्टेंट। दूसरा सब पॉइंट, अगर आपके पास 209, 239, 265, 299, 319, 359, 399, 479, 499, 519, 549, 666, 699, 719, 779, 839, 869, 999, 1499, 2999, 3359, इसमें से कोई प्लान है जो कि अनलिमिटेड वॉइस और डेली डेटा बेनिफिट्स देता है, मतलब डेढ़ जीबी डेटा पर डे, दो जीबी डेटा पर डे, ढाई जीबी डेटा पर डे, तो जो डेली डेटा बेनिफिट्स के प्लान का ग्रुप है उसमें से भी आप कोई भी क्यू कर सकते हो। तो यहाँ थोड़ी आपको बेटर फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि अगर आपके पास कोई एक भी डेली डेटा वाला प्लान है तो आप उसी ग्रुप में से कोई भी डेली डेटा वाला प्लान क्यू कर सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से अभी भी यही आपके लिए बेहतर रहेगा मेरे हिसाब से कि आप रिस्क लो ही मत, आप सेम ही तरह का प्लान क्यों करो, ताकि आप एयरटेल को बाद में बोल सको कि भाई देख लो दोनों में से कोई भी कंडीशन अगर आप फॉलो करना चाहो तो सेम तरह का प्लान तो क्यू होगा ही, सेम अमाउंट का, ठीक है। अब आते हैं डेली डेटा कोटा अगर आपको मिलता है, ये सब उतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अब भाई एक साथ मिला है तो एक साथ टर्म एंड कंडीशन सारे सुन लेने ही बेहतर है। डेली डेटा कोटा वगैरह का प्लान है, मतलब 99 का 209, 3, 239, 265, 299, 319, 359, 399, 479, 499, 519, 549, 666, 699, 719, 779, 839, 869, 999, 1499, Two triple nine, three three five nine. ये सारा आपका कोई भी प्लान है जिसमें डेली डेटा का फिक्स आपका बेनिफिट रहता है, तो डेटा ख़त्म होते ही आपका स्पीड जो है वो 64 के बी पी एस कर दिया जाएगा, ठीक है। और अगर आप इन सारे प्लान में से हो 19, 29, 49, 58, 65, 98, 118, 148, 149, 301, 155, 179, 199, 296, 455, 489, 509 या 1799, तो आपको 50 पैसे पर एमबी डेटा कटेगा आपके मेन बैलेंस में से। क्लियर है? तो आपको अनलिमिटेड डेटा एक तरह से नहीं मिल रहा, आपको कोई 64 के बी पी एस पे फ्री डेटा नहीं मिलेगा, आपको पैसे कटेंगे, ठीक है, आपके स्पीड के हिसाब से। तो भाई ये थोड़ी सी खतरनाक बात है, जबकि वन सेवन डबल नाइन और फोर फिफ्टी फाइव वाले प्लान तो बहुत फेमस हैं क्योंकि उसमें मेन कॉलिंग बेनिफिट मिलती है और थोड़ा सा डेटा मिल जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है। इसके बाद ये सिर्फ और सिर्फ पर्सनल प्लान्स हैं, इसका कोई भी बिजनेस कॉमर्शियल तरह का यूज सिम बंद करवा सकता है, कुछ पेनल्टी लगवा सकता है, ये सब दिया हुआ है। कॉमर्शियल यूजेज किसको बोलते हैं? तो कॉमर्शियल यूजेज बोलते हैं 30 दिन में 300 जीबी से ऊपर खर्च करने को मोबाइल डेटा में, यानी आप पर डे अगर 10 जीबी से ऊपर खर्च कर रहे हो ऑन एवरेज, तो भाई बच के रहना, आपके पास कभी भी एयरटेल का फाइन वगैरह का नोटिस, डिस्कनेक्शन का नोटिस वगैरह आ सकता है। 19, 29, ये सारे प्लान्स पहले सुन लो, ये सिर्फ तभी आपको मिलेंगे जब आपका एक्टिव कनेक्शन रहेगा। मतलब ऐसा नहीं कि आपका रिचार्ज आज खत्म हो गया उसके बाद आप ये रिचार्ज नहीं कर पाओगे, आपका रिचार्ज एक्टिव रहना चाहिए। कौन से वो प्लान्स हैं? डे, डेटा वाले प्लान्स हैं बेसिकली 19, 29, 49, 58, 65, 98, 99, 118, 148, 149, 181 और 301, ठीक है। इसके बाद एसएमएस के ऊपर क्या नियम है? तो एसएमएस के ऊपर यही नियम है कि डेली कोटा जो एसएमएस है वो 100 एसएमएस पर डे फिक्स रहेगा। यहाँ भी अनलिमिटेड एसएमएस या वैसा कुछ लिखा हुआ है। वैसे तो एयरटेल के प्लान्स में आपको अब 100 एसएमएस पर डे वो मेंशन कर देते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको कंफ्यूजन है तो अपर लिमिट है 100 एसएमएस पर डे, जिसके बाद आपको एक रुपये पर एसएमएस देने होंगे लोकल के लिए और डेढ़ रुपये पर एसएमएस नेशनल या रोमिंग के लिए देने होंगे। क्लियर है? और ये भी फिर शॉर्ट कोड्स वगैरह वाले नंबर या किसी स्पेशल नंबर पे मैसेज भेजने के लिए एप्लीकेबल नहीं है, उसमें आपके मेन बैलेंस से ही पैसे कटेंगे और अगर आपके मेन बैलेंस में पैसे नहीं होंगे तो वो मैसेज अनसेंड मतलब सॉरी सेंड नहीं हो पाएगा।
अगर आप ये इंटरटेनमेंट प्लान को लेके है, अगर आप four nine nine eight six nine three three five nine वाले प्लान को रिचार्ज करते हो तो आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार का मोबाइल सब्सक्रिप्शन मिलेगा। उसी प्लान के डिटेल में जो भी वैलिडिटी मेंशन होगी उतनी ही, ठीक है। मतलब प्लान के आप व्यू डिटेल्स में क्लिक करना, अगर उसमें लिखा है कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार आपको छः महीने के लिए मिलेगा तो आपको छः महीने के लिए मिलेगा। अगर लिखा है एक साल का मिलेगा तो आपको एक साल का मिलेगा, लेकिन कौन सा मिलेगा? डिज्नी हॉटस्टार मोबाइल, यानी आप सिर्फ मोबाइल स्क्रीन पे देख पाओगे, ठीक है, जब तक कि मेंशन नहीं है। और एक्टिवेटेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व मंथ का Disney plus Hotstar mobile subscription आपको जो मिलेगा वो एक साल का रहेगा, मतलब आप जिस दिन करोगे उसको एक्टिवेट उससे नेक्स्ट इस तक वो नहीं जाएगा, ठीक है। मतलब thirty first December of same year को वो एक्सपायर हो जाएगा। ये बहुत ही अजीब बात है, तो आप ऐसा मत करना कि नवंबर में ऐसा कोई प्लान ले लेना, ठीक है। ये बिल्कुल भी मेरे समझ में नहीं आया कि ऐसा टर्म एंड कंडीशन क्या है। अच्छा सॉरी, ये नहीं है, ये है कि आप पहले इंस्टेंस में जो रिचार्ज कराओगे तो वही वैलिड रहेगा, ठीक है। सॉरी, मतलब अगर आप फर्स्ट जनवरी को मान लो आपने एक ऐसा प्लान रिचार्ज कराया जिसमें बारह महीने का आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार मिलता है, यानी एक जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक, और फिर आपको बीच में यूज़ हो गया या आपको लगा नवंबर में ही रिचार्ज करके रख लेते हैं दिसंबर के लिए, तो वो फिर आपको लॉस हो जाएगा क्योंकि आपका जो एक्टिवेटेड डिज्नी प्लस हॉटस्टार है वो स्टिल एक्सपायर हो जाएगा। हाँ, तो बहुत कंफ्यूजन टर्म्स में लिखा हुआ था, कोई बात नहीं। और उसी तरह से थ्री मंथ में भी सेम कंडीशन है कि वो तीन मंथ होते ही ख़त्म हो जाएगा फर्स्ट रिचार्ज से। आप इसलिए यही है कि भाई आप सब सब्सिक्वेंट रिचार्ज मतलब नेक्स्ट रिचार्ज कराना चाहते हो तो उस प्लान का ख़त्म होने का वेट कर लो। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अभी कुछ लोग प्लान को क्यू करने लग जाएंगे, हो सकता है वो डिज्नी प्लस हॉटस्टार वाले प्लान को ही क्यू करने का सोच लें, तो वो खतरनाक है, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। Roaming benefit Jammu and Kashmir के लिए वैलिड नहीं है। 28 डेज जहां भी वन मंथ लिखा है उसको 28 डेज माना जाना चाहिए जब तक ये एक्सप्लिसिटली स्टेटेड नहीं है कि ये 30 डेज के लिए है।
एमआरपी जो है वो सारे सर्विस एरिया में कॉमन रखी गई है, मतलब जितने भी प्रीपेड प्लान्स आएंगे एयरटेल के वो कॉमन रखे जाएंगे, ठीक है। इसके बाद अनलिमिटेड डेटा के बारे में बात कर लें तो एयरटेल ने भी लिखा हुआ है, इस वाले पे तो नहीं है इनके ही वेबसाइट पे, लेकिन एक एडिशनल पीडीएफ में है कि जो भी प्लान्स रिचार्ज होंगे 239 के ऊपर वाले, बेसिकली डेढ़ जीबी पर डे डेटा के ऊपर वाले, उसमें आपको सब में अनलिमिटेड 5G का ऑप्शन मिलेगा। लेकिन 455 और 1799 मतलब जैसे पूल्ड डेटा प्लान जो है, इन दोनों को उसमें से एक्सक्लूडेड कर दिया गया है। क्लियर हो गई बात? ठीक है, इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट अपडेट के साथ फिर मिलेंगे।